ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।
मैं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं Prahar Times. छत्तीसगढ़ के BilashPur के रहने वाले सलीम शेख सन 1994 यानी आज से 25 साल पहले अपने परिवार से बिछड़ गए थे, मगर अब एक बार फिर सलीम शेख अपने परिवार से मिल गए हैं। करीब 25 साल पहले मानसिक रूप से कमज़ोर सलीम शेख अचानक अपने घर से लापता हो गए थे। घर वालों ने सलीम शेख की मिसिंग रिपोर्ट भी दर्ज कराई थी, मगर सलीम शेख का कुछ पता नहीं चल सका। 2 दिन पहले ही कल्याण पश्चिम बैल बाजार में Aadhar Sanstha के विनायक आभाड़े को सलीम शेख मिले। इनके पैरों में काफ़ी चोट लगी हुई थी, इनकी स्थिति खड़े होने जैसी नहीं थी। विनायक ने पूछताछ की और दवा भी कराया। सलीम शेख के लिए खाने कपड़े का भी बंदोबस्त किया। कल्याण के महात्मा फुले पुलिस से भी संपर्क किया। पुलिस और Aadhar Sanstha ने छत्तीसगढ़ के BilashPur की पुलिस से भी संपर्क किया, जिसके बाद आईजी ने 25 साल पुरानी मिसिंग रिपोर्ट निकलवाकर पूरी जानकारी महाराष्ट्र पुलिस को भेजे और thane की मदद से सलीम शेख के भाई जुनैद शेख को भी जानकारी दी गई, जिसके बाद सलीम शेख की पत्नी और भाई जुनैद शेख कल्याण पहुंच गए। महात्मा फुले पुलिस स्टेशन में Aadhar Sanstha के सदस्य विनायक आभाड़े की मौजूदगी में सलीम को उनके भाई जुनैद को सौंपा गया।
आधार सामाजिक संस्था है, उसके एडवोकेट है विनायक जी आभाड़े साहब, उसने और सचिन शिर्के, ये दोनों ने जो मिसिंग पर्सन था 25 साल से, वो जो मनोरुग्ण हुआ था, उनको ढूंढ लिया और उनको जो भी मदद चाहिए थी पुलिस की तरफ से, कानूनी मदद और जो भी फील्ड की मदद, वो हमने कर दी उसको। और उसके रिलेटिव्स है BilashPur के रहने वाले, उनको ढूंढ के उनके ताबे में आज उनको हैंड ओवर कर रहे हैं हम।
ये जो अभी जो मनोरुग्ण मुझे मिल गए, उनकी फैमिली BilashPur छत्तीसगढ़ यहाँ की है। इनकी फैमिली उनको लेने के लिए उनके भाई आज यहाँ पे आ गए। ये जब मेरे को मिले तब उनका कंडीशन बहुत ख़राब था, मतलब कपड़ा ख़राब था और इनके पैर को पट्टी बांधी थी, इनका पैर दर्द की वजह से उनको खड़ा रहने को नहीं आ रहा था। वो देखकर उनको उठाकर लेके जाकर उसके ऊपर इलाज कर कर हम आज आपके सामने उनको दे रहे उसके घर वालों के हाथ।
सलीम शेख 56 वर्ष की उम्र में अपने भाई जुनैद और पत्नी से तो मिल गए हैं, मगर इनकी मां इनका इंतज़ार करते करते इस दुनिया को छोड़कर चली गई। मगर अभी ये नहीं पता चल सका है कि इतने दिन सलीम कहाँ था और ना ही सलीम कुछ बताने की स्थिति में है। मगर सलीम की तबीयत में अब धीरे धीरे सुधार आ रहा है। आधार जैसी संस्था की वजह से सलीम शेख एक बार फिर 25 साल बाद अपने परिवार में पहुंच गया है। तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Prahar Times.